सभी विद्यार्थियों को नमस्कार। एक बार अपने ग्रुपों में इस वीडियो को शेयर करना। जो चैनल पर पहली बार आया है वो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। बहुत सारे विद्यार्थी बाद में कहते हैं सर नोटिफिकेशन नहीं आता, तो एक बार देख लीजिए आपने सब्सक्राइब कर रखा है या नहीं कर रखा। अच्छी तरीके से वीडियो को देखना, अच्छा लगे तो अच्छे अच्छे कमेंट जरूर कर देना। तो पहले अपने क्वेश्चन की ही शुरुआत करते हैं, बाकी पांच मिनट की जादुई क्लास ने तो अपना जादू दिखाई रखा है। निम्न में से कौन सा त्योहार चैत्र माह से संबंधित नहीं है? क्वेश्चन है कि कौन सा त्योहार चैत्र माह से संबंधित नहीं है? ऋषभदेव जयंती, शीतलाष्टमी, रंग पंचमी या वल्लभाचार्य जयंती। इस क्वेश्चन का आंसर इस पूरे चार्ट को समझ कर देंगे। भाई देखो, जिसको पता है उसको तो पता लग गया, नहीं पता वो याद करके बताए। असली बात का मजा है कि जब आपको होता है ना कि कोई क्वेश्चन करे आपसे, एक छोटा सा कोई क्वेश्चन करे आपसे, कोई पूछे एक जिला और आप तैतीस जिलों के नाम बता दो, आगे वाला टेंशन में आ जाए कि ये चीज क्या है। वो काम करना है अपने को। तो चैत्र माह के त्योहार बताता हूं। हर महीने में दो पक्ष होते हैं, एक कृष्ण एक शुक्ल। महीने की शुरुआत कृष्ण पक्ष एकम से होती है, एकम को प्रतिपदा कहते हैं। पंद्रहवां दिन, पंद्रस नहीं आती हमेशा, या तो अमावस आती है या पूर्णिमा आती है। शुक्ल पक्ष समाप्त होगा पूर्णिमा, कृष्ण समाप्त होगा अमावस्या। तो शुरुआत कर लेते हैं, साथ साथ में दोहराते रहना, याद हो जाएगा आपको। धुलंडी एक को आती है, धुलंडी, धुलंडी, चैत्र कृष्ण एकम। क्योंकि देखो लास्ट महीना था फाल्गुन, उसका लास्ट डे था फाल्गुन पूर्णिमा होलिका, है ना, और उसका आगे वाला दिन है धुलंडी। फिर है रंग पंचमी, रंग पंचमी एक से पांच, रंग पंचमी एक से पांच, रंग पंचमी आठ पे तीन है। कौन कौन से? एक तो शीतलाष्टमी है, शीतलाष्टमी है, एक गुड़ला है, गुड़ला है, शीतलाष्टमी है, गुड़ला है, और एक ऋषभदेव जयंती है, ऋषभदेव जयंती। अब बताओ कृष्ण पक्ष में कितने हैं? तीन हैं। क्रम बताओ, क्रम फाल्गुन का आगे वाला दिन धुलंडी, धुलंडी, रंग पंचमी, शीतलाष्टमी, घूड़ला, ऋषभदेव जयंती। धुलंडी, रंग पंचमी, धुलंडी एक को, रंग पंचमी एक से पांच, रंग पांच, शीतलाष्टमी, घूड़ला, ऋषभदेव जयंती। अब अब आप बताइए इस पक्ष के अंदर, शुक्ल पक्ष के अंदर नव संवत्सर प्रारंभ, नव संवत्सर प्रारंभ नव संवत्सर प्रारंभ कब? तो नव संवत्सर प्रारंभ होता है चैत्र शुक्ल एकम, चैत्र शुक्ल एकम। गुड़ी पड़वा महाराष्ट्र का त्योहार भी इसी दिन ही होता है, गुड़ी पड़वा, गुड़ी पड़वा ये भी कब आता है? चैत्र शुक्ल एकम। इसी एकम से नवरात्रि प्रारंभ हो जाती है, नवरात्रा प्रारंभ। लेकिन नवरात्रि तो साल में दो बार आती है, आश्विन में भी आती हैं, इसमें भी आते हैं। तो ये कौन सी नवरात्रि है? ये अगर कोई पूछे तो बसंतीय नवरात्रि है, बसंतीय नवरात्रि, बसंतीय नवरात्रि कब आते हैं? एक से नौ आते हैं, एक से नौ आते हैं। बसंतीय या बास्तीय नवरात्रा बोलते हैं, नवरात्रा प्रारंभ, बसंतीय नवरात्रा बोल दो इसको, नवरात्रा बसंत। अब उसके बाद अरुंधति व्रत आता है एक से तीन, अरुंधति व्रत, अरुंधति व्रत कब आएगा? एक से तीन। अब एक के ऊपर देखो कितनी बार जुड़ गई, चार। नव संवत्सर प्रारंभ, गुड़ी पड़वा नवरात्रा, अरुंधति व्रत, ये सब क्या है? आप सब कहेंगे कि ये तो एक एक तारीख वाली है। नव संवत्सर नया साल एक तारीख को शुरू होगा, गुड़ी पड़वा एक को, नवरात्रा भी एक को, और अरुंधति व्रत एक से तीन चलेगा, लेकिन एक तो काउंट करेंगे ना, वैसे याद रखो। अब उसके बाद अगर दुर्गाष्टमी मतलब नवरात्रा है तो दुर्गाष्टमी आएगी, लेकिन दो को सिंजारा आता है, सिंजारा, सिंजारा दो को, गणगौर तीन को, सिंजारा दो को, गणगौर तीन को, गणगौर तीन को, जिसमें शब्द चार वो तीन को, जिसमें तीन वो दो को, सिंजारा दो को और गणगौर तीन को, गणगौर तीन को, सिंजारा दो को। अब उसके बाद आई थी नवरात्रि आएंगी तो दुर्गाष्टमी भी आएगी, दुर्गाष्टमी, नवरात्रा, दुर्गाष्टमी, अष्टमी, दुर्गाष्टमी, अष्टमी, अशोकाष्टमी भी होती है इस दिन, अशोकाष्टमी, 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 अष्टमी। पूरा ध्यान से समझना, बगैर देखे बताइएगा। अगर हम बात करते हैं सबसे पहले इधर कृष्ण पक्ष की, तो दुलंडी एक को, एक से पांच रंग पंचमी, आठ पर तीन है कौन कौन से? शीतलाष्टमी, गुड़ला, ऋषभ देव जयंती। एक पर चार थे नव संवत्सर, नवरात्रा, गुड़ी पड़वा और अरुंधति व्रत, जो एक से तीन चला। दो पर सिंजारा, तीन पर गणगौर, आठ पर अष्टमी दुर्गाष्टमी, आठ पर अष्टमी दुर्गाष्टमी, नौ पर नवमी रामनवमी, नौ पर नवमी रामनवमी, नौ पर नवमी रामनवमी, नौ पर नवमी रामनवमी। अब राम जी हैं तो महावीर जयंती, महावीर जयंती कब आती है? महावीर जयंती आती है तेरह को, तेरह को। और पीपा जयंती, पीपा जयंती ये वैसे तो आती है चौदह को, लेकिन बोर्ड की बुक में, बुक में पूर्णिमा भी दे रखा है, तो ये एक थोड़ा सा है, लेकिन मुख्य रूप से चौदह को आती है। और आपको पता है ना हनुमान जयंती कब आती है? कि हनुमान जयंती कब आती है? हनुमान जयंती, तो हनुमान जयंती अगर पूछे तो आप कह दो पूर्णिमा, हनुमान जयंती पूर्णिमा। हनुमान जयंती कब आती है? पूर्णिमा में आती है। और हकीकत मानिए इसी में ही सबसे ज्यादा त्योहार है, चैत्र कृष्ण में ही, चैत्र के अंदर ही। अब ये त्योहार देखिए, अब अंदाजा लगाइए, एक पर इधर दो है, इधर चार है, कैसे? एक पर दुलंडी है, एक से पांच रंग पंचमी है, आठ पर तीन है शीतलाष्टमी, घुड़ला, ऋषभदेव जयंती। बहुत आसान है। अब दिमाग चलाते हैं अपनी, दुलंडी, रंग पंचमी, शीतलाष्टमी, घुड़ला, ऋषभदेव जयंती, फिर इधर चार आ जाएंगे ना। तो सबसे पहले किसकी बात करेंगे? सबसे पहले हम बात करेंगे नव संवत्सर, गुड़ी पड़वा, नवरात्रा, अरुंधति व्रत एक से तीन, फिर दो पर सिंजारा, तीन पर गणगौर, दो पर सिंजारा, तीन पर गणगौर, आठ पर अष्टमी, नौ पर रामनवमी, महावीर जयंती, है ना। राम जी आएंगे तो हनुमान जी आएंगे, है ना। तो रामनवमी, महावीर जयंती, पीपा जयंती और हनुमान जयंती। थोड़ा सा दिमाग लगाओ, याद हो गया। चलो एक काम और करते हैं, वापस चलते हैं, दिमाग को पूरा, वो कहते हैं दिमाग का दही कर देते हैं। सबसे पहले पूर्णिमा से शुरू करते हैं ना। पूर्णिमा में हनुमान जयंती, फिर जस्ट ऊपर चलेंगे तो पीपा जयंती, महावीर जयंती, रामनवमी, दुर्गाष्टमी, अशोकाष्टमी। फिर तो दुर्गाष्टमी से जस्ट ऊपर जाएंगे, तीन वाला गणगौर, दो वाला सिंजारा, अरुंधति व्रत आ जाएगा, गुड़ी पड़वा, नवरात्रा, नव संवत्सर आ जाएगा। इधर देखेंगे तो आपको पता है ऋषभ देव जयंती, घुड़ला, शीतलाष्टमी, रंग पंचमी और क्या आ जाएगा, दुलंडी। तो दुलंडी, रंग पंचमी, शीतलाष्टमी, घुड़ला, नवरात्र, अपने ऋषभ देव जयंती। इधर की बात करो नव संवत्सर, गुड़ी पड़वा, नवरात्रा, अरुंधति व्रत, दो पर सिंजारा, तीन पर गणगौर, फिर दुर्गाष्टमी, अशोकाष्टमी, रामनवमी, महावीर जयंती, हनुमान, पीपा जयंती, हनुमान जयंती। अब आपको लगेगा इसमें तो कुछ है ही नहीं, हकीकत इतनी है। तो ये बताओ, ऋषभ देव जयंती भी आता है चैत में, शीतलाष्टमी भी आता है, रंग पंचमी भी आता है, कौन नहीं आता है? वल्लभाचार्य जयंती नहीं आती है। क्यों नहीं आती है? क्योंकि वल्लभाचार्य तो बै बलबा बै बलबा तो बै बैसाख में आती है, बैसाख में आती है, वल्लभाचार्य बैसाख में आती है, कृष्ण पक्ष की ग्यारह को आती है, कृष्ण पक्ष ग्यारह को आती है। काम पूरा हुआ। चलो, गणगौर की सवारी कहां निकाली जाती है? गणगौर की सवारी निकाली जाती है जयपुर व उदयपुर में। गणगौर की सवारी कहां निकाली जाती है? जयपुर उदयपुर में।
जयपुर व उदयपुर। गणगौर की सवारी जयपुर उदयपुर। गणगौर का त्योहार, गणगौर का त्योहार 18 दिनों तक चलता है। त्योहार चलता है 18 दिनों तक और पूजा होती है 16 दिनों तक। आया हुआ क्वेश्चन है ये। धिंगा गवर गणगौर कहाँ की है? उदयपुर की है, उदयपुर की। किसके समय में शुरू हुई थी? राज सिंह के समय में शुरू हुई थी, राज सिंह के समय में शुरू हुई थी। गुलाबी गणगौर तो नाथ द्वारा की है, गुलाबी गणगौर नाथ द्वारा राजसमंद की है, नाथ द्वारा राजसमंद की है, नाथ द्वारा राजसमंद की है। और राज्य में सर्वाधिक गीत गणगौर पर गाए जाते हैं, सबसे ज्यादा गीत गणगौर पर गाए जाते हैं, सबसे ज्यादा गीत तो गणगौर पर गाए जाते हैं नाथ द्वारा राजसमंद में। सबसे लंबा गीत तो जीण माता का है, सबसे लंबा गीत तो जीण माता का है। सबसे ज्यादा लंबा लोक देवताओं में तो रामदेव जी का है, रामदेव जी का गीत लोक देवताओं में लंबा गीत, सर्वाधिक गीत मेमंद आभूषण पर है, मेमंद आभूषण पर है। सबसे ज्यादा गीत किस आभूषण पर है? मेमंद आभूषण पर है। सबसे ज्यादा गीत किस अवसर पर गाए जाते हैं? गणगौर पर गाए जाते हैं। सबसे ज्यादा गीत गणगौर पर, सबसे लंबा त्योहार गणगौर, पूजा होती है 16 दिन, त्योहार चलता है 18 दिन। जयपुर उदयपुर की गणगौर की सवारी फेमस है। और चलो थोड़ा सा एक बात और बता देता हूं, हिंदी महीने कम से कम याद तो होनी चाहिए कि कौन कौन से हमें याद है, जनवरी से लेकर दिसंबर तक। चलो दोहराइए मेरे साथ साथ। चैत्र हिंदी माह के नाम लिख रहा हूं, चैत्र बैसाख ज्येष्ठ आषाढ़, चैत्र बैसाख ज्येष्ठ आषाढ़, चैत्र बैसाख ज्येष्ठ आषाढ़ सावन भाद्रपद आषाढ़, आषाढ़ के बाद में सावन, सावन भाद्रपद आश्विन, सावन भाद्रपद आश्विन कार्तिक, आश्विन कार्तिक मार्ग शीर्ष मार्ग शीर्ष मार्ग शीर्ष पौष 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 माघ और फाल्गुन, पौष माघ फाल्गुन, पौष माघ फाल्गुन। चैत्र वैशाख ज्येष्ठ, चैत्र वैशाख, चैत्र वैशाख ज्येष्ठ आषाढ़ सावन भाद्रपद आश्विन कार्तिक मार्गशीर्ष पौष माघ फाल्गुन, चैत्र वैशाख ज्येष्ठ आषाढ़ सावन भाद्रपद आश्विन कार्तिक मार्गशीर्ष पौष माघ फाल्गुन। अब अंग्रेजी महीनों के अनुसार अगर कोई पूछे आपसे तो बस ये थोड़ा सा याद रख लेना कि मार्च अप्रैल इधर चैत्र होता है, इधर मार्च अप्रैल होता है।
मार्च अप्रैल होता है। बस एक अंदाजा रखना है। अब क्रम से चलने देते हैं। अप्रैल के बाद क्या आएगा? अप्रैल के बाद मई के बाद जून के बाद जुलाई, अप्रैल के बाद मई के बाद जून के बाद जुलाई के बाद अगस्त के बाद सितंबर, अगस्त के बाद सितंबर के बाद अक्टूबर, सितंबर के बाद अक्टूबर, अक्टूबर नवंबर, अक्टूबर नवंबर दिसंबर, नवंबर दिसंबर, दिसंबर जनवरी, जनवरी फरवरी मार्च। अब बताओ फरवरी मार्च पे समाप्त हो रहा है और मार्च अप्रैल पे शुरू हो रहा है। एक अंदाजा रखो, काम चल जाएगा। कोशिश है इस तरीके से त्योहार तैयार करोगे तो सारे त्योहार तैयार होंगे। बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है, लेकिन बात है आप पर कि आप उसको कैसे पढ़ते हैं। तो चलो अपनी थोड़ी सी बात फिर कर लेते हैं अपनी जादुई क्लास पर, जिसने जादू बिखेर दिया है पूरे राजस्थान में। अब तो खूब सारे विद्यार्थी अपनी लाइब्रेरियन जिस जहां पे पढ़ते हैं या लाइब्रेरी में पढ़ते हैं या लाइब्रेरी चला रहे हैं, वो ये लिख के भेजते हैं कि सर हमारे सभी विद्यार्थियों ने ले ली। इसका मतलब कि इस किताब में कुछ तो अच्छा ही होगा। और मैं कहता हूं निराशा तो हाथ नहीं लगेगी, है ना। तो जितने भाई बंधु हैं उनको जरूर कह देना कि संजय सर की ये किताब आ चुकी है मार्केट के अंदर और कोई ज्यादा इसका प्राइस नहीं है। और Rajasthan GK Sanjay sir Telegram channel जरूर ज्वाइन करना, बहुत कुछ इसमें सीखने को मिलेगा, बहुत कुछ इसमें सीखने को मिलेगा। और आज का क्वेश्चन आपके लिए है कि महाराणा प्रताप जयंती, महाराणा प्रताप जयंती किस तिथि को मनाई जाती है? महाराणा प्रताप जयंती किस तिथि को मनाई जाती है? यह आज का क्वेश्चन है। तो जो भी भाई बंधु देख रहा है वो भाई अच्छे अच्छे क्वेश्चन, अच्छे अच्छे कमेंट करना, जितने ग्रुप है उनमें शेयर करना, और वीडियो अच्छा लगे तो अच्छे अच्छे कमेंट करना और ग्रुपों में शेयर करो ताकि पूरे राजस्थान में ये अपनी क्लास है वो पहुंचे। हमेशा संस्था से जुड़े रहिए। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।